आज मैं नाखूना के बारे में चर्चा या टेरीजियम के विशे में लेकर आया हूँ कि सरकार का क्या युगदान है आईश्वान कार्ड के जरिए आपकी आँख में अगर नाखूना या जो मांस का टुकड़ा जो कभी-कभी आप देखते हैं नाख की तरफ से पुतली की ओ चड़ता है इनक्रोच होता है जो एक डिजनेशन है सब एपिजिलियर टिसूस का फाइब्रो वेस्कुलर टिसूस हैं वो ग्रोथ करते हैं पुतली की ओपर धीरे-धीरे चड़ते हैं उस कंडिशन में पेशन्ट जब सीशे में या धर के मिरर में देखता है तो इनक्रोच करता हुआ दिखता है जातर होता है पेशन्ट जब डॉक्टर के पास पहुंसता तो उसके अंदर एक विचार यह रहता है जब डॉक्टर यह कहता है कि भाई नाखूना हो गया है आपको और इसमें ऑपरेशन की जरूरत है तो तुरंट ही मन में ख्याल आता कि सर कोई ऐसा ड्रॉप नहीं है ऐसा कोई इलाज नहीं है जिससे हमको ऑपरेशन ना कराना पड़े मुझे ऑपरेशन से बाटर लगता है दवाई बता दीजे सर जो भी खर्चा आएगा वो लिख दीजिए वो लेली जाएगी और हम मुझे कट जाए नाखूना में दवाई का कोई रोल है यह जरूर है कि नाकूना के आसपास की एरिया में जब कभी इचिंग रैडनेस या चुबन के कारण या ड्राइ क्लाइमेट में आप ज़्यादा रहते हैं या कोई धुआ लग गया अलर्जी हो गई तो साइड में कभी-कभी उसके अगल-बगल लाली आ जाती है तो उस जो एक डिजन्डिटिव कंडिशन है तो इसमें दवाई उसमें आप डालेंगे तो कोई रोल नहीं है दवाई का तो जा ऑपरेशन की बात आती है तो परसन डर जाता है और ऑपरेशन से भागने लगता है कि भाई अभी ठीक है मुझे कोई दिक्कत नहीं है मैं अभी नही हो जाता है कि सेंटर पॉइंट पर आकर आपकी रोशनी में रुकावट लड़ा देता है तो आपको उससे बचना है और कोसिस यह करना है कि आपको पुतली से नीचे ही अगर वो डाइगनोज हो गया है कि नाखुना है तो उसको जल्द से जल्द हटबा लें अब बात आती खर्च की कि सर क्या खर्च आता है इसमें तो प्राइवेट इंसिट्यूट जो है प्राइवेट आई होस्पिटल्स हैं या कार्पूरेट होस्पिटल्स हैं इसमें अलग-अलग खर्च है सभी होस्पिटल्स का कोई पर्जन आठ जार रुपे लेता है कोई दस जार रुप से जो नाखूना का उपरेशन होता है उसमें सरकार अस्पतालों को जो भी आईश्वान कार्ड से लिस्टेड हुए है या लिस्ट करवाया है जिस अस्पताल ने उसको 5000 रुपे गवर्मेंट देती है कि आप नाखूना का उपरेशन करीए अब आपको हमारे वीडियो के माध से यह तो पता चल गया कि नाखूना का उपरेशन भी आईश्वान कार्ड से होता है और सरकार 5000 रुपे की हेल्प करती है अस्पतालों को तो अब आपको यह महसूस हुआ कि भाई फलाने अस्पताल में आईश्वान कार्ड से मोतियविन का उपरेशन हो रहा है चलो चलकर पता करते हैं कि वहां पर नाखूना का उपरेशन हो रहा है तो करवा लेंगे आड तो मेरे पास बनाई है अब क्या होता है कि जो प्राइवेट अस्पताल है कोई कोई प्राइवेट अस्पताल नाखूना का उपरेशन करने को रेटी नहीं होते कुछ अस्पताल हो जाते ह क्योंकि कुछ ऐसे अस्पताल भी है जहां पे अगर सर्जरी का रेट 10, 12,000, 14,000 है और सरकार उनको 5,000 रुपए दे रही है तो वो वेलू ही उनकी नहीं निकल के आ रही उनके अस्पताल की खर्चे इतने ज़्यादा है उनका स्टाफ है, नर्सिंग स्टाफ है, पेरामेटिक स्टाफ है, ओटी का खर्च है, लेक्टिसिटी है, एक्यूपमेंट्स है, सीवी सी खून की जाचे हैं, इसके बाद फालो अप विजट है, दवाईयों का खर्चा है, सब कुछ बैट चार सब उसमें इंकलूड है 5,000 रुपए में, तो कई अस्पताल नाखूना के सर्जरी को नहीं अफोर्ड कर पाते हैं, तो वो मना कर देते हैं, कि यहाँ भी नाखूना का सर्जरी अवेलविल नहीं आईश्मान कार्ड से, अगर ऐसा हो रहा है, तो आप अपने नजदी की ऐसे अस्पताल में जाकर पूस सकते हैं, जहाँ पर यह विवस्ता अस्पताल दे रहा आईश्मान कार्ड से, आप ट्रस्ट के कोई हस्पिटल हो, वहाँ जाके पता कर सकते हैं, वहाँ सेवा भाव से सेवा होती है, वहाँ की खर्च कम है, वहाँ कुछ funding ऐसी भी है, सरकार की भी help है, कई लोग उसमें मदद करते हैं, कुछ foreign investors भी मदद करते हैं, तो आप चाहे तो ट्रस्ट के अस्पताल में आईश्मान कार्ड से अपना free में नाखुना का operation करा सकते हैं, अब नाखुना की सर्जरी की भी चर्चा कर लेते हैं, वीडियो के माद्यम से पहले क्या होता था, कि जब सर्जरी OT में की जाती थी सर्जन के द्वारा, तो उसमें जो पुतली पे जो मांस का टुकड़ा चड़ता था, तो डॉक्टर सर्जरी के द्वारा उसको blade से हटा देता था, पूरी process जो operation की होती है, उसके द्वारा, तो उसका आंगे का हिस्सा हट गया, पीछे का हिस्सा कुछ उसमें रह जाता था, रह जाने के बात क्या होता था, कि जैसे मान पूतली पे लिक्रोच करता था, फिर new advancement आये surgery में और conjunctival autograph की surgery होने लगी, उसमें क्या होगा, होता है मतलब कि आपका जो मांस का टुकड़ा हटाये गया, जो पूतली पे चड़ रहा था, उसके बाद उस area के ऊपर conjunctival layer होती है, हमारी जो आख है, उसमें, देखिए मैं नी उसके ऊपर conjunctival layer होती है, उस conjunctival layer को छोटा सा हिस्सा उसका अलग करके और उस area पर जहां से वो मांस हटाये गया है, वहाँ पे fibrin glue या stitches से attach कर दिया जाता है, जिससे कि वो recurrence जो बार बार हो सकता है कि दुबारा हो जाए नाखुना, वो उसकी होने की सम्भावना 8-10% रह गई, जो पहले 80-90% थी, तो अब जब भी डॉक्टर के पास जाएं, आइस्पान कार्ड से नाखुना का उपरेशन करवाने के लिए, तो डॉक्टर से conjunctival autograft की सर्जरी जो सरकार भी जो 5,000 रुपे दे रही है इस सर्जरी के, वो conjunctival autograft की सर्जरी के लिए दे रही है, ये आपको हमेशा ध्यान ये उनका जो डाटा है, उसमें ये साफसा मेंसन है कि पेशन का conjunctival autograft के द्वारा आप सर्जरी करेंगे, आईश्वान कार्ड से, तो ये बात थोड़ा आप डॉक्टर से जब जाएं, तो जरूर कर दें कि सर ग्राफ्टिंग करवानी है, conjunctival autograft करवा दीजेगा, तो बार बार इस दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, फ्रेंड्स वीडियो अगर थोड़ा भी अच्छा लगा हो, तो नीचे एक लाइक का बटन है, उसे प्रेस कर दीजेगा, चैनल पर पहली बार आये हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजेगा, जिससे आगे आ आने वाले आई रिलेटिट वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे, थैंक यू वेरी मैच फ्रेंड्स